यूट्यूब चैनल के सभी भाई बहनों को नमस्कार। आज मैं आप सभी बहनों को pregnancy के दौरान सुरक्षा के kuchh upay बता रही हूँ। आपको जब पता चले कि आपकी बहू या बेटी गर्भवती है तो उसकी सुरक्षा आप सबकी जिम्मेदारी हो जाती है। सबसे पहले आप गर्भवती महिला को लेडी डॉक्टर से चेकअप अवश्य कराएं और doctor ki Salah पर ही उसे दवाई, फल, भोजन और उसके खान पान, उसके आराम की व्यवस्था करें। कुछ घरेलू उपाय भी अवश्य करें। कोई भी भारी सामान ना उठाएं, पानी की बाल्टी भी नहीं, उछल कूद ना करें, तेज़ तेज़ दौड़ भाग ना करें। बाजार से मोटा काला धागा ले आएं, वही काला धागा जिसे लोग गले में लॉकेट डालकर पहनते हैं और पैर में भी पहनते हैं, वही काला धागा, उसी काले धागे में गायत्री मंत्र पढ़कर नौ गांठ लगा लीजिए और पूजा करते समय माता रानी के सामने चढ़ा दीजिए। माता से आशीर्वाद लेकर उस धागे को गर्भवती महिला की कमर में बांध देना है। धागा तीसरे महीने में बांधें। इस धागे के बांधने से ना तो किसी की नज़र लगेगी, ना ही कोई नुकसान होगा। garbh ki Suraksha अवश्य होगी। जब आठ महीना पूरा हो जाए, नौवां महीना लग जाए, तब यह खोलकर रख देना है। इसे अपनी अलमारी में सुरक्षित रख लें। आगे भी ये काला धागा काम आ सकता है। इस प्रकार कुछ घरेलू उपाय अवश्य करें। अपने आप में थोड़ी तसल्ली रहती है और अच्छा भी लगता है, परंतु सर्वप्रथम doctor ki Salah अति आवश्यक है। समय समय पर डॉक्टर द्वारा बताई गई दवा, विटामिन की गोली आदि अवश्य लेना है और डॉक्टर के द्वारा चेकअप भी ज़रूरी है। धन्यवाद।